हुआ है बढ़िया निवन आगे चलो भई एडिमेंडर फूर में पर रहे था ना प्राश्टू कोई बाद नहीं कोई छोटा है बढ़ा है उसकी सोच बढ़ी है जो छोटा होता हो यह आगे बढ़ता है यह बात जहां तक मैंने देखा है कि इसलिए लड़की को भी गिरीजबुक वाल्ड रिकॉर्ड में लगा दो कि वही सबसे छोटी तो सबसे छोटी भी तो बंजार धरती की तो इसका रिवेंडर ठीरम में हम लें क्या-क्या पॉइंट पढ़ाता बता हूं थोड़ा बहुत पढ़ाता है आज जो पढ़ना है ह पहला इक वर्ड होता है इसका मतलब होता है कि करम से भुण इसा होगा और चाहे ऐसा होगा जैसे फैक्ट्रील वान कमान क्या होता है टू कमान अचा सुरूग या कुछ बात है भी से इससे कुछ बात नहीं मिला दो दो गुण एक वागत दो तीन गुणे दो कितना होगा चार गुणे छे मतलब 24 पांश कमान बताना एक सो और छे कमान बता हो कितना साथ सब दीस और साथ कमान बताना कितना एक है चाले पगला गुण आंज चाले कहां से आते हैं ऐसे लोग तो यह समझ गया है यह क्या लिखा मैंने एक फैक्टोरियल कमान नहीं समझा है तभी तो बताओंगा बदाद बदाद आई बदाद देखो जिससे बात होता है फैक्टोरियल सौ तो इसका मतलब ता सौ गुने क्या होता है गुने गुने कहा तक एक तक यह बात को जा ड़खा तक हम लोग क्या करते कि यही तक फैक्टोरियल कमान अगर निकाल लेते हैं तो काम चल जाता है अग़िए आराम से बहुत आराम से समझा हatalगा मतलब मेरा कहने का सेलगा संस यह है ठेकर ना कहने का सेलगी है कि जो फैक्टोरियल होता है इसमें मान वहां से लेको उससे छोटी से लिखना होता है एक तक बोल सकते हैं तो एक से छोटी तो एक ही होते हैं तो बस जीरो होता है उसकी कोई वैलू नहीं होता है और दो की बात करेंगे तो कहां सलेंगे बैई दो गुने एक तीन की बात करेंगे तो आप लिख सकते हो तीन गुने दो गुने एक तब भी क्या होगा अगर चार की बात करते हो तो चार गुने तीन गुने दो गुने एक तो कितना हो जाएगा चौविस अगर पांच की बात क तो आपकी पेपर में कैसे आता है मेरी बात पो समझना जैसे कोष्ण है यह तो एक concept है जो हम लोग बेसिक चीज है कि हम लोग को पता होनी चाहिए जैसे अब आगे फैक्टोरियल आठ भी हो सकता है लेकिन यहीं से हमरा कोशन के काम हो जाएगा जैसे फैक्टोरियल पांच लिखाया ति इसका मतलब होता है एक से लेकर पांच तक सभी संख्या का अपस में गुणा करना तो गुणा में या प्लस में या जो भी हो इसमें उल्टा करो या सीधा करो कोई दिकत नहीं जैसे 5 प्लस 4 को तब भिना होगा 4 प्लस 5 तब भिना हो तो उल्टा सीधा से कोई मतलब नहीं है अब यहां से कोशन हमारे पीपर में कैसे आता है यह फैक्ट्रियल वन टू थ्री ऐसे लिखेगा और कहीं तक लिख लो आपको मर тех ये कंसेप्ट होता है चलो इन्होंने का आज इतना देखा न ओर इस में क्या ख़ड़ना आपको भाग देना है तो भाग देने का सबसे पहला concept तीन मुट उठाओ छोटा है पान से start कोड़ कहां से और कहेगा इसका remainder बताओ यह question बहुत है यानि factorial 1, 2, 3, 4 जैसे जैसे करके आगे तक है और इसमें पुछा है कि पान से भाग देने के बाद remainder क्या होगा यह बात तो के लिए रहो गया तो यह fix होता है क्या fix होता है इसमें concept यह जो मैं लिखा इससे थोड़ा सब्सक्राइब को समझेंगे तो यहाँ पर देखेंगे क्या point है यहाँ पर सबसे बेला point यह दिखना में कि जैसे पांच के बारे बात करीन है तो यहाँ पर सबसे पहले देखो यहाँ पर देखेंगे 5 से भाग देना है अब 5 से कटने का rule क्या होता है बताओ 5 से कटने का rule क्या होता है बताओ बोलो 5 से कटने करूल क्या होता है हम लोग कोई भी कोश्चन होगा तो बीन प्रैंचला है बना सकते हैं जिसमें 0 हो या तो संक्या 5 से पूरा प्रापर कर जाते हैं यह बात तो पता है बोलो भाई बोल ये तो मैं आपको बता दू कि ये पांच से कर जाएगा इस बात को मानते हूं बोलो इसमें तो ये लिखा होगा एक से लिखा होगा एक से लिखा होगा एक लाग तक या दस जार तक या जीरो जीरो कुछ भी लिखा तो आप मुझे बताओ कि ये तो पांच से कर जाएगी बोलो ये भी पांच से कर जाएग अब देखिए 24 और 6 कितना हो गया यह भी 5 कर जाएगा नहीं कर जाएगा अब बच्चे क्या 2 और 1 तो इस करीमेंडर क्या बोलोगे बताओ थोड़ा सा समझाएगे मैं कहने कह जाएगा अब आगे जीतना होगा न आपको भरोसा देना पड़ेगा कि लाश्न में क्या आएगा यह बात समझ में तब आएगी जब यहाँ पर इस 7 लगा अब कहा जाएगा कि इसमें बताओ इसका रिबेंडर क्या होई.. चेके ना? क्या लगा दो ? 7 लगाने से फ़ले मैं 7 नहीं लगाता हूमी छोटा कुछ लगाता हूम जिससे आप लगा दो 6 क्या लगा दो? अब बढ बहुत सारे रूल बताओंगा बहुत सारे रूल पहले तो समझना आराम से अब यह पता चले कि यह छे सी भी कर जाएगा यह मैं बता रहा हूं कर जाएगा तो समझना कर जाएगा लगी ना भाग दें यह भी कर जाएगा और यह भी कर जाएगा छे से सारा कर जाएगा तो जह जहां से रिमेंडर में रूल है जहां से कटने लगता है वहां से सारी संख्या कटने लगता है जहां से कटने लगता है वहां से क्या होता है सारी संख्या क्या होती है कटने लगती इस बात को दें यह रूल है तो पहले उसी टोपिक पाजाओ तो छे से यह कटेगा छे से बोलो तो 6 से भाग देने पर अब यह कैसे याद रहेगा तीम यह याद रखना बूस्टाइम के लिए मैं यहां से मीटा दूगा अब 5 हो गया हम लोग ले लेते हैं 12 जानके कितना लेते हैं यह बहुंगार्ण, बहुंगा मुझे पता तो कर लिए, बहुंगी नहीं कंपा आध उत व का यह लिगेए, शे और दो आठ और एक बारस चोटी संख्या है बोलो तो इसके रिमेंडर कितना होगा नो अब समझना बारा वाला बता दिया आठ वाला बताएगी नहीं नए अब आज आठ वाला यही चीज़ पेपर में यहीं है लेकिन आप से गलती होना ज्यादा उची थे इसलिए उसको अनुचित बनाओ तो आठ से अब आठ से देखो यह कट इया बोलो अब यह भी कटेगा पंद्रे आठ एक सभी स्टेबल याद्मी होगा तो देख ले ना तुम डरते हो आठ नो बहात्तर ठीक है वह इस बात को जर्ग में के लिए उस दोनों लाइट को आफ कर देना को मु कि जर्ग इसकी कुछ वैसी है इससे में ने हो जाता है दिख रहा है अब हो गया तो मैंने किस से भाग दिया था आठ से यह भी कट हिया यह भी कट जिया और यह भी कट जाया कर जाएगा बोलो आठ शाकान तालिस जो आट वी के 24 कट देगा इधर उपर भी कट रहा है छे पड़े कितना हो कि अगर कि अगर दस की बात करते हैं ये दस वाला जो दस की बात करते हैं ये दस वाला कि यह भी हो जाएगा तो कितना हो जाए अब आज़ एक और साथ वाला इसके अलाब कुछ भी नहीं हाए लिए आसका साथ सा ने मिन्य रूल क्या है कि ट्र्टरियल साथ से आगे की सारी संखिया 7 से कर जाती है साथ साथ उननचास देख लेना और साथ दुना चोदा कर जाएगा नहीं कर जाएगा आगे फिर अगर गुना कर दोगो भी साथ से कर जाएगा इस बात को मानना तो इससे पहले का जोड़ना पड़ेगा इससे पहले क्या करना पड़ेगा तो अब कैसे जोड़ोगे तो देख सत्रीक एक इस बचे कितना है और छे और एक बचे क्या है आपर दो थेकर ना इस बात को धरबे क्लियर पांच आता है इसका तो छे और एक तीन और दो समझा कितने है तो यह इसमें बहुत सारी बात में बोल सकता हूं भी लेकिन कच्रा हो जाएगा पढ़ाई जो समझ में आ बता दिया अब मैंने बता दिया सबका अब इस पर तो नहीं लिखाओं किस सबका बता दिया आठ वाला छे वाला बारा वाला दस वाला साथ वाला पांच वाला सारी बात बता दिया यह हो गया फैक्टोरियल का रूल हो गया इसके बाद मैं फैक्टोरियल का रूल बहुत स कि दिखते पुछ देना भी बता दूंगा तारों लिखो लिख लिया कैसे लिखता है पीछ आथ करके चले आगे जली नोट करो एक एक पॉइंट पुछ लेना जहां दिखो वुज सिर्भ माजब से विखते लू लुछ। कि अज़ा आज सनी वार है ना अच्छे किया कितने लोगे जनकारी है याद रहता है कौन से महीने में संडे नहीं होता हूं हाँ है होगे वह किलियर बता चले आगे बहुत सारी इसका रूल है जो मैं बता सकते हैं होता है ना कि जैसे पर रिमेंडर फिरम अब भड़क जाओगे दूसरे लागे यहां से बहुत सारे रूल है ठीक है जी इतना ही रहने दे ना काफी अब आगे बढ़ें इसमें रूल बताएंगे कभी ऐसा मौक आएगा तो ठीक है अब कोश्चन आपके सामने लिखिए दोग के पावर ठीक है और इसमें बताना आपको रिमेंडर कल मैंने इसमें करूल पढ़ाया था और उसमें एक बात बताया था कि जब नीचे अब हाज्य संख्या हो यानि प्राइम नंबर यानि रूर संख्या हो करना क्या होता है याँपर सबसे पहले सबसे पहले इसी चलाना है ठीक है तो इसमें क्या करना है एक कम कर देना है क्या करना है यह तो बताते मेरे भाई तो साथ के जगा एक कम कर दीजिए बताइए कितना होता है मेरे भाई इसमें भाग दे दीजिए मैं तो दे दूँगा आप लोग दोगे तो साथ सही रहेगा कि शे सेटें ब्यालीस दो छे चोगा चोबीस है ना यह पूरा कट गया यह चार दो के पाउर चार कितना होता भी सोला बता देना जिसको भी दिक्कत हो एकडम ध्यानक ना हाँ सारप पाउर एकडम बस समय इधर देगा भई यह छे से इसमें भाग दो छे नवा चोगन अरे गुरापा में टेबल तो पड़े होगे ठीक है जी चौवण एक छे दूना बारा तीन पैंटीस हो जाएगा छे पचे तीस पांच बचेगा भाई बोलो तुम ऐसे जब यह कहशिया करते देना भाई ठीक है तो तीन के पौर पांच हाँ क्योंकि दसी पास के तो हो सकता है क पॉलो अबटा में रिमेंडर यह कहा से सत्री के एक किस बचेगा चाढ़ उन्चास बन जाएगा साथ सट उन्चास कर जाएगा जीरो नहीं होगा नोट कर दो आज के जबाने के नुसाथ सही टाइम पर कोचिंग जो आज के हिसाब से जैसे ग्रिजुएशन लोग कर रहा है गवर्मेंट जब कर बस जबरतस्ती एकडम सही है हाँ बिलकुल क्योंकि वह पास हो जाएगा वहाँ पास हो जाएगा जितने लोग पर रहे उस से पुछो कि क् में जो पढ़ाई दस भी तक कहीं में पॉइंट लेकिन साथ हर ब्यक्ति ये बात नहीं से मज़ता है इंटर करके चाहिए आईएसी करे आईएसी मतलब साइंस से करे कमर से आज से कुछ भी अब बीएमन नाम लिखवा कर बच्चा सिधे कोचिंग जोएट करे तीन साल में मजबूती से कुछ न कुछ लेकिन यहां ते पहले ही इंकम करके इंकर के डे इंटरी पुलिस की त्यारी करना है करो लेकिन में जो पढ़ाई होती है थोड़ा कम समझगा है गाले कि आगे चल कि क्या हो चाहिए मजबूत अचाहिए कि सम्झाय की निया बताओ चले आगे बई नेक्स्ट पॉइंट कि मैटा दू कि क्योंकि भरती के कोई फिक्स नहीं है मान के चलो आप कोई ग्रेजुशन करके आया मान लो पुलीसी बनने है कुछ भी नुगरी तो कोई खराब नहीं है और चार साल बाद आ रहे है कॉंस्टेबल के भरती आभी आ रहा है नहीं आभी आ सकता है या नहीं यह पता तो चार साल बाद तो आपका एस तो निकल गया मान लो सरकार आपको एक साल के छूट दे दी दो साल चाह कोई भी केटेगरी हो चार साल गया उधर भी बताओ तो इस हाँ इसमें रिमेंडर बताना है बताओ बोलो रिमेंडर बाई देखो ये नमबर लिखा है क्या लिखा है यहाँ पर क्या करेंगे 16 से कटने का रूल क्या होता है दो से कटने का रूले की लाश्ट का एक अंक दो से कटेगा तो सारा कट जाएगा चार से कटने का रूले की लाश्ट का दो अंक अगर कर जाए तो पुरा कर जाएगा आज से कटने का रूले की लाश्ट का तीन अंक कटे तो पुरा कर जाएगा और सोला से कटने का रूले लास्ट के चारंग कटे ते कटे मेरी बात को समझा रहे हैं लास्ट के चारंग मेरी बात को समझेगा अब लास्ट का चारंग देखिए इसमें क्या है मेरे कहने का सिंस यह मेरे भाई कि आप कुड़ा में भाग दीजे या लास्ट के चार अंग में भाग दीजिए तब भी काम चल जाए तो लास्ट के कितना अंग है 14 और 15 संख्या है अंग किसमें कितना है चार तो 16 से भाग दीजिए कितना होता है 168 128 होता है तो याँब बचे कितना 13 और 168 128 यानि मिंदर कितना होगा और जिसको करने ऐसे नहीं आएगा ऐसे भी कर लीज़ेगा ठीक है मेरी बात कर समझेगा यह रुगा कि नहीं हुआ तो बड़ियां से आप लोग समझाएगा तो इस करीमेंडर कितना होगा वहीड़ा साथ होगा बड़ियां से के कॉश्चन को कर लो हो गया चले आगे आईए यह संख्या था इसलिए हम लोग ऐसे कर दी अब आएंगा अंक में चीक है एक तालिस अंक यहने बुलतों भी अंक इसमें भाग देना किस से और इसमें बताना भाई आपको रिमेंडर रिमेंडर बताना भाई इसको कैसे करेंगे बोल यह बताईए अभी सभी लोग का चेक होगा कैसे आप बतारे आंक और संख्या में क्या अंतर होता भाई आंक मतला हमेशा अकेला रहेगा और संख्या दुकेला भी हो सकता है चाह तीन केला भी चाह चाहर केला लिए अगर मैं बोलूं एक सथ तेईष तो इसमें अंक कितना है और संक्या कितना है एक यह होता है यानि तीन अंकों की एक संक्या हो सकती है इस बात को क्लियर वग नहीं तो सबसे पहले हमें यह एक तालिस जो अंक है इसको हमें तोड़ना पड़ेगा क्या तोड़ना पड़ेगा तो सबसे पहले एक से लेकर नौ तक संक्या भी एक है और अंक भी एक है लेकिन नो के बाद जैसे दस से जाओगे उसमें संक्या देख लो कितना है एक होगा लेकिन अंक कितना हो जाएगा दो हो जाएगा यह तो करन है तो सबसे पहला काम क्या होता है आपको एक तालिस को में इससे नो घटा हो, कितना घटा हो? घटा मैं लिख देता हूँ कि आपको याद रहेगा, कितना हो 32? अगर मेरे से पढ़े होगे तो पहले पढ़ा हो, अब इसमें आधा करो, अफिन नो जो हो, अब कोशन बने गा, समझने मेरी बात को, यह क्यों करा था? सबसे पहले नो तक तो सिंगल है? बोलो, जैसे कोशन आता है कि एक से लेकर और 20 तक के गिनती गिनने पर, चलो इससे छोटा करता हूँ, छोटा, एक से लेकर 13 तक के गिनती गिनने पर, कांटिंग लिखने पर, कुल कितने आंकों की आव सकता हो? एक से लेकर 13 तक काउंटिंग मतलब गिन्ने पर गिन्ती गिन्ने पर कुल इतने अंगों की आउशक दो तो एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और तेरा ये बात पर समझागा, ये लिखा है तो कहो कितने अंग, तो 9 तक तो 9 अंग हो गया उसके बाद 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 कितना हो गया, 17, मेरी बात तो समझागा है तो इसका मतलब ये होता है तो ये हर जगा तो एक से लेकर 99 तक तो गिनो कर नहीं इसके अंसर क्या होगा, 17, क्या होगा तो हम लोग जो ट्रिक बनाते, वो कहते हैं वही कि ये जो 13 है पहले 13 लिख लो, ठीक है जी अब उसमें जो एक ऊंक वाली भी संख्या और दो अंक वाली भी संख्या तो दो अंक वाली संख्या सब गुना कर दो, 13 दूना कितना हो गया ये परारा रखें और 26 में से 9 घटा दो, कितना घटा दो? तो बताव 26 में से 9 घटेगा तो कितना हो? ऐसा इसलिए बोलते हैं, क्योंकि यहां तक तो सिंगल एक अंक भी है और संक्या भी एक है, इसलिए हर जग घटा रबादा है और यहां से क्या हो गया, डबल हो गया, मेरे बाद तो फिलिए समझा गया, और भी कोशन बता सकता हूँ, लेकिन बात भटक जाएंगे, क्यों? क्योंकि बच्चे नए हैं, इसलिए जादा, अब देखिए, जग आप आए, सबसे पहले हमने क्या करा, एक टालिस में से क्या घटा, तो कितना हुगा? 32, अब दो से भाग यो दिया, बरावर हो गया, सारा, बदल गया, तो कितना हो गया? अब फिर नो जोरो, क्योंकि उसक सकते हैं, 23, 24, 25, लाश्ट कहा तर? और इसमें भाग कितना से देना? 8 तर, ऐसा सीन बन जाएगा, बन गया कि नहीं सीन? अब हम लोग पढ़ें कि 2 से कटने करू ले लाश्ट का, एक अंग कटनी चीए, 4 से कटने करू ले लाश्ट का, 2 और 8 से कटने करू ले लाश्ट का, तो लाश्ट के? यह है, 425, अब आप 425 में चाहा कहें, चीकार से भाग दीजी, चाहा ऐसा दीजी, अब देखिए, हाँ बसम में आए गया, 8 पचे 40, यहाँ पर दो बचेगा, अर तरी के 24 बचे कितना? ए, तरी मेंडर क्या होगा? अब जिसको आ जाता है, यह इतना करने क कि दो थोरे होता हो, तो फटा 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 ओरल कर लेगा, एक तालीस में सलना हो गया, बत्तिस बत्तिस का अधा, 16-16 में जो पचीस, लाश्ट के 24-25 लिख लो, तरन्त अपना उराद, है कि नहीं बता है, यह पता है, लेकिन यह बेसिक सिखाना पड़ता, अब आपको कर ल कि पहले लोग बहुत सोकीन थे वी सम, रिंग्टोन रखने का गाना वाला, सुरू सुरू में जब होना है था, आज की बाद में, कम सक माज से मान के चोड़ दस सल पहले, पूरा सोकीन, जिसका बच जाता था था न मने, वो सुपर, उसका बच बच बीच में, आज से 7-8 सल पहले क्या आया, कि अबर कहीं हस्पीटल कहीं भी बिंग्टोन बजिरता आदमी के रहता है, अब तो लोग लगाता ही नहीं, अब तो लोग लगाता नहीं, कुछ लड़की चाहिए, कुछ लड़का ऐसे वो अपना घरोर में रहते तो अकेले यादों की बरसातों में, और नहीं, वहाँ जाते फिर लग जाता है, अब क्या, साइलेंट हां, लेकिन साइलेंट भी इतना मत रखोए कोई बार बार कोल करे तो आप उठाओ भी नहीं है, इतना साइलेंट भी ज़री नहीं है, भाइबरेसन तो रख सकते हो नहीं, एक ऐसे भी लोग है हमारे साथ क कि ये से कॉल अभी करा जाए, और ज़रूरी नहीं है, वह किसी लाइक थोरे की ज़रूरी है, लेकिन फिर भी कॉल करा जाए, और कॉल आपने कर दे कितना, पांच, साथ, आट, दस, पुरा करोर के तुम मर जाओ, पर जिन्दा हो जाओ, जिस हिसाब साब जिन्दा हो रहे ह पिटने के बाद ही फिर अफसोस अदे यार हमने गलत काम किया, पिटना तो किसी को चाहिए है नहीं, तो यह वाली बात हो, वो बैठे हैं सरदार सामने, ठीके नहीं, सर आपने कोल किया था क्या, इनको फोन मैंने कई बार फोन किया, एक दिन आर्दस बर पंद्रवार, इस बाता चलेए, और करके फोन करें, वहाँ पर पहुनने बारे में, पहले हाय का मैसेज दीए, तो मैंने, कौन हाय भेज रहा है, तो मैंने, यहाँ, यह मेरे सा हाय, देखो इनको, वो इसके बात कोल किया, सर आपने कोल किया था क्या, नहीं सर जी मैंने और तुरह सा भास से, आज को मैंने बूलने नहीं आ रहा है हम तो ऐसे बोलती ही नहीं है आपने कोल किया थे कैसर कुछ ऐसी जरूरी है यह रात को लुटने जाना है बताओ एक गारा बचके और तालीस मिनट पर इनोंने कोल किया था तो उससे में खाप पी के आदमी तुरह सब ऐसे हो जाता है तो यह यहीं भी पर टालने जाते है आखास रात को कितने बचेक वादे का रहा है ओछ देखते है की कौन और वाला क्या कर रहा है किसका कॉन पर्स्चिंग क्या कि इसका मतलब लिंक तो नहीं आपका देखने ले ना थीखने पहुने बार जिए कोई ठान में भी नहीं जाता झ खानक ना ओभी केला लेके तीन चार मैंगा पुलीस वाले केला दे दो इनको अंदर खाएंगे अपने बैठ के लिखें कोश्चन वन टू थ्री और ऐसे करके संताम अंग तक हाँ बच्चे तरह सा इंगलिस वाले ज्यादा है इसने मैं इंगलिस नहीं लिखांग और इसमें भाग दने कितना से सोलस है अरिमेंडर बताना है बताए जल्दी फटाबट जल्दी जल्दी बोड़ी बच्चे आ गया सभी लोग का उराद उराद जीस का आता है एक आ गया बिल्कुल सही है आ गया होगा देखो भई समझ्यावाला समझ जाएगा इस सारे को सबसे पहले क्या करेंगे 57 में से घटा दो कितना चीक है वह इस बात को धरना भी किलियर तो कितना होगा 57 में से नहीं हो जाएगा 48 होगा इत होगा जी 48 का हाफ कर दो 24 और 24 में फिर 9 एड खुरो 33 हो गया इसके बाद क्या करेंगे मतला इस कार्थ यह हुआ कि एक से लेकर आप कहां तक लिखने चाहेंगे 33 तक तो लाष्ट के चारंग चाहिए क्योंगी 16 सबाग देना है तो आप 32 और क्या लिख दीजिए और बढ़ता क्या लिखिए 16 भाग दे लेंगे भाई 16 32 32 32 32 प्लस एक बने इस तरीका से तो रिमेंडर कितना होगा आगे ऐसे भी लोगा देखें शबसे पिल आप क्या करेंगे 66 में से कितना घटाएंगे कितना होता बता तो कितना 67 67 67 67 67 का आधा करो सारे 33 इसमें इतनी स्टाइलिस्ट क्यों बन ले हो सारे 33 में फिर 9 जोड़ दो सारे 42 इसका मतलब यह होता है सारे 42 कर एक दो तीन चार ऐसे करके और यह हो जाओ 42 और यह 43 मेरे बाद समझो और बटा कितना होगा और सारे 42 का मतलब होता है इसमें से ही खाटा दे उसी को सारे 42 मेरे जब यह पूरा होता तो 43 में दिखते है और सारे 42 से तो आधा यह बहुत अच्छा ठीक है कंसेट जो लोग कंशूज हो आप कुछ हो चमन से क्या हाल है चमन चमन से मैं पूछा कि तुकर ले है मैं करके बैठाओ यह बात सीधे नहीं सुन जिसे को गए है क्या हो रहे है कुछ ना पूरा जहार देता एक ही बर में राम से जहार नीरे दिर ठीक है इधर देख तो सार यह तो लोगे बादा हो मने 14 सा क्या लोगे 1424 लोगे तो 168 28 तो कितना बचेगा 44 24 बचेगा और 1424 भाग दो रीमेंडर क्या आएगा सारे 42 मतला अगला उनका आधाई लेना है क्या लेना है अगला उनका आधाई इसन बढ़ियां कोशन बहुत आराम से पुराना पढ़ेग कुछ बच्चे दो दिन आगए कंटिन्यू यह लड़का अधा संडे इसलिए आ गया अधार रहे समय बता देना सब बोलना है ना जहां दीकत है लो कुछ भी बोलना मैं समझाओ घर पर भी पढ़ना सबी लोगा है ना बढ़ियां से जी के पढ़रे हो गर पे बोलो कि नहीं पढ़रे हो खाली क्लास में ही लोगों कि अपना खुराप पर बाकि लोगों क्यों खरापने चक्र लोगों कि श्रॉषक्र कर दें, बाकि लोगों क्यों ख्रापने चक्र मरू क्या हो खिर मिठी कुमार देखो यह क्या कर रहे है चलो नेस्ट कोस्टन होगे टाइब कन लो कम्पिलिट टाइब चेंज पहले नोट करके लिखो एंगो टी इनो इंडोट लिखो लिख्व लेक्व नोट करके जो मर्जी करोव है लिखो अगर कोई संख्या अगर कोई संख्या लगतार छे बार रीपिट होती है अगर कोई संख्या लगतार छे बार रीपिट होती है कॉमात तो वै तीन साथ ग्यारा तेरा 37 भी बस साथ तीन साथ ग्यारा तेरा 37 उन्तालिस से पूरा पूरा कट जाती है पूरा पूरा कट जाती है ठीक है ये टाइप हम लोग पढ़ रहे है क्या पढ़ रहे है टाइप एक एक टाइप को मैं कोशन कराओंगा तो कोई भी कोशन आपका छूटेगा नहीं इस बात में कोई भी कोशन छूटे तो राजीव क्लासी यूटीब ग्रूप में आप सेंड कर सकते हो और आपको वहाँ से सल मिल जाएगा कोई भी कोशन आजा सल करके भेज़ देना ठीक है ना चलिए तो पहला कोशन इस टाइब का इसाटर लिखे छे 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 एक से चोंतीस बार और भाग किस्से देना है तीरा से किस्से भाग देना है रिमेंडर पुछन ठीक है समझाए अगनिया है अब ऐसे कोशन को कैसे करना है देखी ये है जादू की छडी आप इसमें आपको देखो यह齤 छ छे लिखी दिये है तो ठीक पांच प्रय लिख दिये हैं वी से एक तो छे से तो ारु पचेए तो शे दुने बार तो कितना बचेगा अब दो बचने का मतलग ये 6 की संख्या लिखने यह यहाँ पर पांच दे तो बार लेक्टेम पर सब्सक्राइब मेरे कहने का सेंस है कि और इंगलिश में टेंस देखो ये छे से भाग दोने 134 में 6-12, 14-14 वन गया, 6-12 बच्चे का, 2, 2 यानि किस की संक्यत 2 भर लिख दिये, 6 की संक्यत 2 भर लिख दिये और तेरे 5 पैसम नहीं होता है, बोलो, नोट करो और कोशन दे रहूं जितको नहीं आ है उनके लिए मैं अभी फिर से दे रहूं कोशन एंसर बताओ बोला मेरे भाई जल्दी साथ सब्सक्राइब देखो सबसे पहले छे सिसमें भाग दो मेरे भाई बोले कितना होगा बोलो अब तीन किस की संगे लिखोगे अब बटा में कितना एक आरा से सब्सक्राइब बचे कितना यही आ रहा है न भाई चीक है अच्छी बात एक कोशन आप लो जो बता देगा पहले मैं मान जाओंगा वाकी मैस सही है इस बात पर अपने मैस को एक बार जाच कर लो एक दम चैले लुए दे रहा हूँ चैलेज मतलब आपस में कि बाई कोन पहले कर रहा है पैंट आलीस बार और भाग देना है 37 से देख नोगर पहले कोन बता रहे बस यहीं चेक रहा है जल्दी जल्दी लगा दो आग कि हष्ट कोन कर रहा है वह इस इंसर आगया बाहात बढ़िया गलत ह इसके अंसर वो नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है अजिए अधर वर में कर जाएगा बोलो तुम ताला चावी से बहुत प्यार करते दो हो गया भाई कैसे कर रहे होंगे बताओ छे सते ब्यालीस बताइए तीन बचा ऐसे लिखिएगा बटा ऐसे लिखिंगे और अठारा बार में कट जा रहा है जब आपको क्लियर हो गया तो रिमेंडर क्या होगा जीरू इससे भाग देना सैंतिस से छे सच्छिया से इतना बार म तो यह यहां पर एक टाइप साथा कोशन कराऊंगे एक टाइप जरूरी था इसके आगे मिलेगा मिश्ट टाइप जो मिलेगा कब कल तो आज के लिए इतना ही धन्या बाद अब तक रिवीजन करो जल्दी अपना बुक निकालगे जो कल पर है पटा पट पूश ताश करू अगर नोकरी चाहिए तो मेरी बात आपको माननी पड़े कि द्यान रखना यह नहीं कि हाँ